दोस्तों, अनार को विश्व के चुनिंदा गुणकारी फलों में से एक माना गया है। ये जितना स्वादिष्ट होता है उतना ही स्वास्थ्य के लिए लाभदायक भी होता है। हाई ब्लड प्रेशर, कोलेस्ट्रॉल, हृदय का रोग या फिर खून की कमी में इसका सेवन बहुत ही ज़्यादा किया जाता है। इसके अलावा अनार के बीज और पत्तियों के भी कई सारे स्वास्थ्य लाभ हैं, लेकिन उसके बारे में मैं किसी अगली वीडियो में आपको बताऊंगा। दोस्तों, इसके अलावा भी इस फल का एक और हिस्सा है जो अपने अंदर कई औषधीय गुण रखता है और वो है अनार के छिलके। दोस्तों, anaar ke chilke को आयुर्वेद में औषधि माना गया है, जो कि हमारे शरीर के लिए कई तरीके से लाभदायक है। आज की इस वीडियो में मैं आपको anaar ke chilke ke fayde के बारे में बताने जा रहा हूँ। मेरा दावा है कि अगर आप anaar ke chilke ke fayde के बारे में जान जाएंगे तो कभी भी इसके छिलके को फेंकेंगे नहीं। दोस्तों, अनार के छिलके में एंटीऑक्सीडेंट बहुत ही ज़्यादा होता है। इसमें जो एंटीऑक्सीडेंट पाया जाता है वो हमारे शरीर से बैड कोलेस्ट्रॉल को कम करने में बहुत ही ज़्यादा मदद करता है। जिन लोगों को हार्ट की प्रॉब्लम है या फिर हार्ट डिजीज़ होने से अगर आप बचना चाहते हैं तो रोज़ाना सुबह नाश्ता करने के एक घंटे के बाद अनार के छिलके के चूर्ण का प्रयोग गर्म पानी के साथ कीजिए। ऐसा करने से ना सिर्फ आपके शरीर में कोलेस्ट्रॉल का लेवल कम होगा बल्कि ये आपके हृदय को भी मजबूत करेगा। कई सारे रिसर्च में तो ये पता चला है कि अनार के छिलके का प्रयोग करने से हृदय से संबंधित रोगों को 90% तक कम किया गया है। दोस्तों, बहुत सारे रिसर्च में ये पाया गया कि अनार के छिलके में जो एंटीऑक्सीडेंट होता है वो हमारे शरीर से विषैले पदार्थ को निकालता है, यानी कि हमारी बॉडी को डिटॉक्स करता है। अगर आप अपनी बॉडी को डिटॉक्स करना चाहते हैं, अपने बॉडी से विषैले पदार्थ को निकालना चाहते हैं, तो रोज़ाना सुबह सिर्फ तीन दिन तक आपको एक ताज़े अनार के छिलके को रात में एक गिलास पानी में भिगो करके रख देना है। सुबह उठ करके छान करके इस पानी को पी लेना है। अनार के छिलके के इस पानी से ना सिर्फ आपकी बॉडी डिटॉक्स होगी बल्कि लीवर में मौजूद गंदगी या फिर छोटी या बड़ी आंत की गंदगी को भी ये सुबह-सुबह मल के साथ बाहर निकाल देगा। अनार के छिलके का जो कसैलापन होता है इससे किडनी के रोग बड़ी ही तेजी से दूर होते हैं। जिन लोगों को किडनी से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है, पेशाब रुक रुक करके आता है या फिर पेशाब में जलन होती है, उन लोगों को पंद्रह दिन इस नुस्खे का प्रयोग ज़रूर करना चाहिए। ऐसा करने से किडनी या फिर ब्लैडर से जुड़ी प्रॉब्लम पंद्रह दिन में ही दूर हो जाती है। आपको ये जानकर बहुत ही ज़्यादा हैरानी होगी कि अनार के छिलके में विटामिन सी भरपूर मात्रा में पाया जाता है। जितना विटामिन सी आपको दो संतरे में मिलता है उतना विटामिन सी आपको एक अनार के छिलके से मिल जाता है। दोस्तों, विटामिन सी हमारे शरीर में घाव को भरने में मदद करता है। इसके साथ ही शरीर में आयरन के एब्जॉर्प्शन को भी बढ़ाता है। यानी कि अगर आपके शरीर में विटामिन सी की मात्रा अच्छी रहेगी तभी आपके शरीर में आयरन रहेगा।
अगर आपके शरीर में विटामिन सी अच्छी मात्रा में है तो आपके शरीर में कोई भी वायरल इन्फेक्शन या संक्रमण बिल्कुल भी नहीं होगा। अनार के छिलके का उपयोग आप अपने मुंह को स्वस्थ रखने के लिए भी कर सकते हैं। अनार के छिलके में पॉलीफेनोलिक फ्लेवोनॉइड्स पाया जाता है, जिसमें कि एक एंटी माइक्रोबियल और एंटी फंगल गुण होते हैं। ये गुण कीटाणुओं और फंगस को खत्म करके संक्रमण को दूर रखने में मदद करते हैं। अनार के छिलके का प्रयोग करके आप घर में ही माउथ वॉश बना सकते हैं। सबसे पहले तो आप अनार के छिलके को अच्छी तरीके से धूप में सुखा लीजिए, फिर इसका बारीक पाउडर बना लीजिए। रोजाना सुबह ब्रश करने के बाद इससे अपने दांतों की सफाई करिए। ऐसा करने से ना सिर्फ आपके दांत मजबूत होंगे बल्कि मसूड़े भी मजबूत होंगे। जिन लोगों को पायरिया की प्रॉब्लम है या फिर जिन लोगों को पायरिया है, उनके लिए भी इस चूरन से मसाज करना बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद रहता है। अगर किसी कारण से आपका गला बैठ गया है, गले में खराश है या फिर gale me dard हो रहा है, तो अनार के छिलके को एक गिलास पानी में डाल करके पाँच मिनट के लिए उबाल लीजिए। जब पानी एक कप रह जाए तो इस पानी को फूंक फूंक करके पी लीजिए। ऐसा करने से गले का दर्द तुरंत दूर होता है। अगर गले में कोई संक्रमण हो गया है तो वो भी दूर हो जाता है। इसके साथ ही खराश और बलगम भी दूर हो जाती है। दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि अनार के छिलके का जो कसैलापन होता है ये किडनी और ब्लैडर को मजबूत करता है। तो जिन लोगों को baar baar peshab आने की प्रॉब्लम है, पेशाब में जलन होती है, पेशाब बूंद बूंद करके होता है या फिर पेशाब करते समय दर्द होता है, उन लोगों के लिए अनार के छिलके का उपयोग किसी रामबाण औषधि से कम नहीं है। इसके लिए आपको रात में एक गिलास पानी में एक अनार के छिलके को भिगो करके रख देना है। सुबह उठ करके इस पानी को पी लेना है। ऐसा आपको तीन दिन करना है। उसके बाद दो दिन छोड़ना है। दोबारा से आपको तीन दिन इस नुस्खे का प्रयोग करना है। लगभग पंद्रह से बीस बार ऐसा करने से पेशाब से जुड़ी कोई भी परेशानी पचास प्रतिशत तक कम हो जाती है। अगर आप इस नुस्खे का प्रयोग लगातार एक या दो महीने तक करते हैं तो पेशाब से जुड़ी समस्या बिल्कुल समाप्त हो जाएगी। जिन लोगों के चेहरे पर मुहासे बहुत ही ज़्यादा होते हैं, चेहरे पे हमेशा पिंपल्स रहते हैं, दाग धब्बे हैं, उनके लिए अनार का छिलका बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है। चेहरे से पिंपल्स या दाग धब्बे दूर करने के लिए सुबह के वक्त खाली पेट आप अनार के छिलके के चूर्ण को गर्म पानी के साथ ले सकते हैं। इसके साथ ही दिन में दो बार अनार के छिलके के चूर्ण का पेस्ट आप अपने चेहरे पर भी लगा सकते हैं। ऐसा करने से पिंपल्स, दाग धब्बे और झुर्रियाँ बिल्कुल से समाप्त हो जाती हैं। इस नुस्खे का प्रयोग आप रोजाना एक दिन छोड़ करके कर सकते हैं। जिनके चेहरे पर सनबर्न हो गया है, चेहरे पर समय से पहले झुर्रियाँ पड़ गई हैं, उन लोगों को रोजाना सुबह अनार के छिलके के पानी से अपना मुंह धोना चाहिए। आप चाहें तो इसके बाद अनार के छिलके के पाउडर का पेस्ट भी अपने चेहरे पर लगा सकते हैं। ऐसा करने से सनबर्न और झुर्रियाँ बिल्कुल गायब हो जाती हैं। दोस्तों, ये थे anaar ke chilke के कुछ ऐसे फ़ायदे जिन्हें आप शायद आज से पहले नहीं जानते होंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए, साथ ही हमारे इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। तो दोस्तों, मैं मिलता हूँ कल आपसे एक और नए इंटरेस्टिंग से वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।